Hello students, SV ACADEMY RAWLA के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर ऑनलाइन क्लासेस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम पढ़ रहे थे कक्षा बारह की अनिवार्य हिंदी पुस्तक सृजन का लेसन नंबर सत्रह, मैं और मैं। इसके राइटर हैं कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। तो किस प्रकार उसमें हमने पढ़ा था लास्ट में कि भाई बात तो तुम्हारे पते किसी लगती है कि हम दुनिया की बात सोचते हैं पर अपनी नहीं। और सच बात तो यह है कि बड़े कह गए हैं कि आप मरे जग परलो, यानी हम मर गए तो दुनिया <coughs> मर गई, यानी कि हम मरे जग परलो, यानी हम मर गए तो दुनिया मर गई, हम नहीं तो जहान नहीं। बात मन को लगती है पर अपने बारे में सोचे ही क्या। इस प्रकार पढ़ा था हमने कि हम अपने बारे में सोचते नहीं, और उस किस प्रकार लेखक ने इसको एक छोटी सी कहानी के माध्यम से भी समझाने का प्रयास किया है कि जो पाँच आदमी थे वो कहीं बहुत ज़्यादा नशे के आदी थे, और जब उनकी पत्नी ने उनको डांटा तो किस प्रकार उन्होंने पांचों ने राय बनाई, सलाह की कि चलो किसी दूसरे शहर चलते हैं और वहाँ जाके कोई ना कोई काम ढूंढेंगे। तो वो घर से चल पड़ते हैं और किस प्रकार एक जगह रात होती है और वो रात अपनी गुजारते हैं, और सुबह जब वो कहते हैं कि रात में कोई गायब तो नहीं हो गया, अपनी गिनती कर लें, तो वो गिनते हैं एक दो तीन चार, यानी कि खुद को गिनना ही भूल जाते हैं। और इसी प्रकार वो पांचों एक बार बार अपने को गिनते हैं, परंतु संख्या में वो चार ही रहते हैं, क्योंकि वो सभी खुद को गिनना भूल जाते हैं। तो इस प्रकार वहीं से वो वापस लौटते हैं कि हो सकता है कि पांचवा मित्र हमारा रात को बिना बताए ही घर की तरफ़ चला गया हो, चलो अगर घर पे नहीं भी गया तो उसकी पत्नी को जाकर क्या जवाब देंगे। तो रास्ते में उन्हें एक आदमी मिला तो उनको देखा कि वो बड़े ही सस्पेंस में हैं, बड़े ही संदेह में हैं। तो उसने पूछा भी क्या बात है? तो फिर उन्होंने अपनी कंडीशन बताई। तो फिर उस समझदार व्यक्ति ने उनको गिना तो वो संख्या में पाँच थे। और फिर उसने समझाने का उन्हें प्रयास किया कि अपने को भी महत्व दो। तो यही हमने लास्ट में पढ़ा था कि आप मरे तो जग परलो, यानी हम मर गए हैं तो दुनिया ही मर गई है। अर्थात कहने का आशय ये है कि अपने महत्व को, अपने आप को पहचानो। बात मन को लगती है, पर हम अपने बारे में सोचें ही क्या। नहीं सोचते तो लिखाओ पशुओं में नाम, क्योंकि जो सोचता नहीं है वह पशु है, वह जानवर है। तो यहाँ तक हमने पढ़ा था, आज हम आगे पढ़ते हैं इसको। तो हम पशु हैं आपकी राय में, वाह साहब आप हमें पशु बता रहे हैं, पर भाई यह तो बताओ कि तुम्हारे, तुम्हें हमारी पूंछ और सींग किधर दिखाई दिए हैं। तो क्या कह रहा है, तो हम पशु हैं आपकी राय में, वाह भाई साहब आप हमें पशु बता रहे हैं, पर भाई यह तो बताओ कि तुम्हें हमारी पूंछ और सींग किधर दिखाई दिए हैं। पूंछ और सींग, पशु बनने के लिए पूंछ और सींग की ज़रूरत नहीं पड़ती। उसने फिर उसे कहा कि पूंछ और सींग पशु बनने के लिए इन चीज़ों की आवश्यकता नहीं पड़ती। बात यह है कि पशुता और मनुष्यता के दो भाव हैं। जो पहले सोचे और फिर चले वह मनुष्य है, और सोचे कुछ नहीं, बस जिधर हवा ले जाए चला चले वह पशु है। तो कितनी बढ़िया बात कही कि पशुता और मनुष्यता के दो भाव हैं। जो पहले सोचता है और फिर चलता है वह मनुष्य है, और जो सोचे कुछ नहीं बस जिधर हवा ले जाए चला चले वह पशु। अब तुम्हारी, अब आई तुम्हारी समझ में मेरी बात। तो सोचना ज़रूरी है, तो सोचना ज़रूरी है, जी हाँ, सोचना बहुत ज़रूरी है और अपने बारे में सोचना ज़रूरी है। अब क्या कह रहा है लेखक, जी हाँ सोचना ज़रूरी है और उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि अपने बारे में सोचना ज़रूरी है। सोचना ज़रूरी है और वो भी अपने बारे में सोचना। मैं मैं यही ज़रूरी कार्य कर रहा था जब तुम आए। मैं यही ज़रूरी कार्य कर रहा था जब तुम आए। यानी कि उसने आकर लेखक को डिस्टर्ब किया, उसको बाधित किया, तब उसने उसे उस कहानी के माध्यम से समझाने का प्रयास किया और पशुता और मनुष्यता में फ़र्क समझाया। महाकवि शेख सादी एक दिन अपने बेटे के साथ सुबह की नमाज़ पढ़कर लौट रहे थे। महाकवि शेख सादी एक दिन अपने बेटे के साथ सुबह की नमाज़ पढ़कर लौट रहे थे। उनके बेटे ने देखा कि रास्ते के दोनों तरफ़ वाले घरों में उनके बेटे ने देखा कि रास्ते के दोनों तरफ़ वाले घरों में अभी तक बहुत से आदमी सोए पड़े हैं। उनके बेटे ने देखा कि रास्ते के दोनों तरफ़ वाले घरों में अभी तक बहुत से आदमी सोए पड़े हैं। उसने अपने पिता से कहा, अब्बा, ये लोग कितने पापी हैं कि अभी तक पड़े सो रहे हैं और नमाज़ पढ़ने नहीं गए। तो उस छोटे से बच्चे ने अपने पिता से कहा उन लोगों के बारे में कि हे अब्बा, ये लोग कितने पापी हैं, पाप के भागी हैं और अभी तक भी क्या हैं, सोए पड़े हैं और नमाज़ पढ़ने के लिए नहीं गए हैं। विचारक शेख सादी ने दुख भरे स्वर में कहा। जो विचारक था, कवि था शेख सादी, उसने दुख भरे स्वर में अपने बेटे से कहा, बेटा, बहुत अच्छा होता कि तू भी सोता रहता। और उसने अपने बेटे से कहा, बहुत अच्छा होता कि तू भी सोता रहता और नमाज़ पढ़ने के लिए नहीं आता। तो उसने अपने बेटे से कहा, बता, बेटा बहुत अच्छा होता कि तू भी सोता ही रहता और नमाज़ पढ़ने के लिए नहीं आता। तो बेटे ने आश्चर्य से पूछा, यह आप क्या कह रहे हैं मेरे अब्बा? तो जब ये बात उसके अब्बा ने, शेख सादी ने अपने बेटे से कही तो बेटे को बड़ा आश्चर्य हुआ और उसने अपने बेटे से ही पूछा, बेटे ने आश्चर्य से पूछा, यह आप क्या कह रहे हैं मेरे अब्बा? शेख सादी ने और भी गहरे में डूबकर कहा, जब तू दूसरों की बुराई खोजने के इस भयंकर पाप से तो बचा रहता। अरे तू अगर घर पे होता, गहरे शेख सादी ने और भी गहरे में डूबकर कहा, अरे तब तो दूसरों की बुराई खोजने के इस भयंकर पाप से तो बचा रहता मेरे बेटे, यानी कि दूसरों की बुराई तो नहीं करता। तो ये भी क्या है, एक पाप है। मतलब यह है कि कि अपने बारे में सबसे पहले जो बात सोचने की है, मतलब यह है कि अपने बारे में सबसे पहले जो बात सोचने की है वह यह कि मेरा यह अधिकार है कि मैं अच्छे काम करूँ। मेरा यह अधिकार है कि मैं अच्छे काम करूँ, अपने जीवन को ऊँचा उठाऊँ, पर मेरा यह कर्तव्य भी है कि जो किसी कारण से अच्छे काम नहीं कर रहे हैं, पर मेरा यह भी कर्तव्य है कि जो किसी कारण से अच्छे काम नहीं कर रहे हैं या सिर्फ शब्दों में ही गिरे हुए हैं। तो कहने का मतलब ये है कि वह कह रहा है कि मेरा यह अधिकार है कि मैं अच्छे काम करूँ, अपने खुद के जीवन को क्या करूँ, ऊँचा उठाऊँ, पर मेरा यह कर्तव्य भी है कि जो किसी कारण से अच्छे काम नहीं कर रहे हैं, या साफ शब्दों में कह दूँ कि वो गिरे हुए हैं, उन्हें अपने कामों से उन्हें अपने कामों से उठने की प्रेरणा देते हुए भी उन पर अपने अहंकार का बोझ न ला दूँ, अपने अहंकार का बोझ न ला दूँ, क्योंकि अहंकार जो घमंड की भावना है, घृणा यानी कि नफरत का पिता है, और जो घृणा है वो संपूर्ण ऊंचाइयों की दुश्मन है, और जो घृणा है वो संपूर्ण ऊंचाइयों की दुश्मन है। अर्थात व्यक्ति घृणा के बल पर कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता, वो कभी भी प्रगति या विकास नहीं कर सकता है। बात, खास बात यह है कि घृणा उसका घात करती है, उस पे वार करती है घृणा। जो घृणा करता है, यानी कि जो घृणा करता है, घृणा उसी पे वार करती है, उसी का घात करती है।
और इस तरह मैं दूसरों से घृणा करके अपना ही घात करता हूँ, अपना ही नुकसान करता हूँ। तो कितनी बढ़िया बात की है कि जो घृणा करता है, घृणा उसी का घात करती है, जो घृणा करता है। और इस तरह मैं दूसरों से घृणा करके अपना ही घात करता हूँ, अपना ही नुकसान करता हूँ। तो घृणा को रोकना ज़रूरी है? हाँ जी, घृणा को रोकना, उसे उत्पन्न ही न होने देना बहुत ज़रूरी है। घृणा को रोकना, उसे उत्पन्न ही न होने देना बहुत ज़रूरी है। पर रोकने की बात कहकर तुमने मुझे एक पुरानी बात याद दिला दी। पर बहुत ज़रूरी है, पर रोकने की बात कहकर तुमने मुझे एक बहुत पुरानी याद, बात याद दिला दी। मेरे एक मित्र हैं श्री कौशल जी। मेरे एक मित्र हैं, नाम है श्री कौशल जी। उन्हें अपने जीवन में पहली असफलता यह मिली कि एंट्रेंस पास न कर सके। यानी कि कोई सी एग्ज़ाम से पूर्व जो कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, वो पास नहीं कर सके। और नाइन्थ में ही उन्हें स्कूल को नमस्कार करना पड़ा, यानी कि नाइन्थ क्लास में ही उन्हें स्कूल को छोड़ना पड़ा, क्योंकि एंट्रेंस पहले एंट्रेंस एग्ज़ाम होता था, वो उनसे पास नहीं हुआ, वो उत्तीर्ण नहीं कर पाए और इस वजह से उनको नाइन्थ में ही स्कूल क्या करना पड़ा, छोड़ना पड़ा। यानी कि उनके लेखक के मित्र हैं कौशल जी, उनकी वो कहानी बताने का प्रयास कर रहा है यहाँ कि जो एंट्रेंस है, प्री एग्ज़ाम है, वो पास उनसे नहीं हुआ कौशल जी से, और नाइन्थ में ही उन्हें स्कूल को नमस्कार करना पड़ा, यानी कि उसी दौरान ही उनको वो स्कूल छोड़ना पड़ा। तो आज के लिए स्टूडेंट्स इतना ही। बाकी जो कौशल जी की कहानी है उसको हम आगामी ऑनलाइन क्लास के दौरान पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।